अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome back to my channel. I hope आप सब खैरियत से होंगे, लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार से khichda recipe. जैसे कि मुहर्रम का महीना चल रहा है तो हर घर में हलीम बनता है, दलीम बनता है, khichda बनता है। तो मज़ेदार सा बीफ khichda चलिए बनाते हैं फटाफट से। सबसे पहले मैंने ले लिया यहाँ पर gehu ka Daliya 1 cup. इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था। मैंने साबुत गेहूँ नहीं लिया है क्योंकि उसको हमें भिगोना पड़ता है, टाइम लगता है। हमें instant khichda बनाना है फटाफट से। इसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे हाफ़ कप chana dal, 1/4 cup ली है मैंने arhar dal यानी तुअर दाल, 1/4 cup लिया है मैंने Dhuli Urad dal, 1/4 cup लिया है नॉर्मल वाले चावल, बासमती राइस नहीं लिए है मैंने, नॉर्मल राइस लिए। 1/4 cup लिया है लाल मसूर की दाल और 1/4 cup लिया है लास्ट में मूंग की दाल। इन सब दालों को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था मैंने। अब इसको मिक्स करके हम 2 से 3 पानी से वॉश कर लेंगे। दालों को धोने के बाद हम डालेंगे एक प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पर मैंने 5 लीटर का प्रेशर कुकर लिया है। हम सब दालों को और दलिया को एक साथ गला लेंगे क्योंकि यहाँ पर गेहूँ या जौ नहीं ऐड किया है मैंने, इसलिए ज़्यादा टाइम गलने में नहीं लगेगा। हम सब चीज़ों को एक साथ पका लेंगे। इसमें डालेंगे पानी। तो पानी मैंने यहाँ से 1.5 से 2 लीटर के करीब लिया है, बाद में कम होगा तो हम डाल लेंगे। Salt मैंने डाला है 1 टेबल स्पून, 1 टीस्पून डाला है टर्मरिक पाउडर। और अब हम कुकर की लिड लगाकर इसे 20 से 25 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दालों को हमें बहुत अच्छी तरह से गलाना है, इसलिए हम ज़्यादा देर इसे पकाएंगे ताकि दालें बहुत अच्छी तरह से गल जाएं, हमें घोटनी ना पड़े। जब तक दाल बन रही है हम गोश्त तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर 500 ग्राम यानी हाफ़ के जी मैंने लिया है बीफ बड़े का गोश्त। इसे अच्छी तरह से धो लिया है। 2 मीडियम की साइज़ की प्याज को स्लाइस में कट कर लिया है। अब हम एक प्याले में मसाले तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले लिया है 1 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, 1 टेबल स्पून लिया है मैंने लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून लिया है मैंने Kashmiri lal mirch का पाउडर और 1 टीस्पून लिया है मैंने normal red chilli powder. 1 teaspoon से थोड़ा से कम हमने हल्दी डाली है। हल्दी हम दाल में भी डाल चुके हैं, इसलिए इसमें कम डालेंगे। 2.5 टेबल स्पून मैंने लिया है धनिया का पाउडर। ये धनिया का पाउडर होममेड है, बहुत खुशबूदार है। लास्ट में डालेंगे हम 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। Salt हमने डाला है यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून। दाल में भी हमने Salt डाला है, बाद में हम टेस्ट कर लेंगे, जायके के मुताबिक कम ज़्यादा कर लेंगे। अगर कम होगा तो हम बढ़ा लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसको साइड पर रख देंगे ताकि मसाले अच्छी तरह से पानी में फूल जाएं। इसके बाद एक प्रेशर कुकर में मैंने गरम कर लिया है 1 कप ऑयल। इसमें डाल देंगे प्याज। मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, आपके घर पे जो भी ऑयल यूज़ होता है आप कर सकते हैं, कोई भी अपनी पसंद के हिसाब से। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, लाइट हल्का से ट्रांसपेरेंट होने तक ही पकाना है। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। मसाले हम पहले भून लेंगे।
प्याले में मैंने थोड़ा सा पानी भी डालकर इसमें डाल दिया था ताकि एक्स्ट्रा जो मसाला हमारा रहता है हमारा वो वेस्ट ना हो। मसाले को हम अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक ऑयल सरफेस पर नहीं आ जाता है। देखिए ऑयल ऊपर आ चुका है, मसाला बहुत अच्छी तरह से भून गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम इस गोश्त को ऐड कर देंगे। तब हम इसमें डालेंगे गोश्त जो हमने रखा था धोकर, इसका पानी अच्छी तरह से पस गया है। गोश्त को हम 8 से 10 मिनट के लिए मसाले के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। बीच में मैंने डाला इसमें 2 तेज़ पत्ते। गरम मसाला हमने साबुत यूज़ नहीं किया है क्योंकि हम पिसा डालेंगे। खिचड़े में साबुत गरम मसाले खाने में आए तो फिर अच्छा नहीं लगता है। गोश्त बहुत अच्छी तरह से भून गया है, देख सकते हैं आप, तेल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर एक गिलास भर के मैंने पानी डाला है क्योंकि ये बड़े का गोश्त है, गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब हम इसमें लीड लगाकर 20 से 25 मिनट के लिए पका लेंगे ताकि अच्छी तरह से गोश्त गल जाए। अब हम दालों को चेक कर लेते हैं। दालें हमारी बहुत अच्छी तरह से गल गई हैं, देख सकते हैं आप, कोई भी खड़ी दाल नहीं दिख रही है। थोड़ी सी गाढ़ी है, हम इसे मिक्स करके इसमें डालेंगे पानी। आप चाहें पका हुआ पानी डाल सकते हैं या फिर कच्चा पानी डाल के बॉईल कर लें अच्छी तरह से। तो मैंने पानी डाला है इसमें, पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। बहुत से लोग इसको घोटने की मदद से घोट देते हैं, लेकिन मेरे यहाँ बहुत घोटी हुई दालें कोई नहीं खाता है खिचड़े में, इसलिए मैंने विस्कर की मदद से बस हल्का से मिक्स कर दिया था। अब हम इसे उबाल लेंगे। तो दाल में बॉयल आ चुका है, अच्छी तरह उबल गई है, लेकिन ये प्रेशर कुकर बहुत ज़्यादा फुल हो चुका है, इसलिए हम किसी बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करके उसमें मिक्स करेंगे। अब हम गोश्त को चेक कर लेते हैं। गोश्त में थोड़ा एक्स्ट्रा पानी है, बट पहले हम चेक करेंगे गला है अच्छी तरह से या नहीं। आप देख सकते हैं गोश्त कितनी अच्छी तरह से गल चुका है, चम्मच से बहुत अच्छी तरह टूट रहा है। खिचड़ी में हमें ऐसा ही गोश्त चाहिए जो चम्मच से हम तोड़कर खा सकें। तो अब हम इसका पानी एक्स्ट्रा वाला भून लेंगे। अच्छी तरह से गोश्त भूनेंगे। देखिए ऑयल ऊपर आ गया है, पानी बिल्कुल भी भून चुका है इसका, बिल्कुल पानी एक्स्ट्रा नहीं बचा है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको दालों में मिक्स कर देंगे। तो दाल मैंने बड़े भगोने में ट्रांसफ़र कर ली थी, बड़े बर्तन में। अब हम इसमें गोश्त को डाल देंगे और डालकर इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इतनी अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है जो इसका ऑयल है सब मिक्स हो जाए।
इसको मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे हरे मिर्चें, क्योंकि हमने मिर्चें कम यूज़ किए हैं तो इसलिए हम हरे मिर्चें यहाँ पर यूज़ करेंगे। और साथ ही में डालेंगे दो चम्मच भर के गरम मसाला पाउडर। ये होममेड गरम मसाला पाउडर है। लास्ट में इसको डालने से खुशबू बहुत अच्छी आती है, बहुत मज़ेदार बनकर तैयार हो जाता है। अब इसे हम आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। पहले हाई फ्लेम पर बॉयल आने देंगे, उसके बाद पका लेंगे लो फ्लेम पर। लेकिन याद रहे बीच बीच में हमें चला कर चेक कर लेना है, क्योंकि इसमें दलिया और चावल है तो ये नीचे से लग सकता है। हमें बिल्कुल भी इसे नीचे से लगने नहीं देना है, वरना इसकी महक बदल जाएगी, फिर अच्छा नहीं आएगा, मज़ा इसका ख़राब हो जाता है। अभी इसको पकते हुए आठ से दस मिनट हो गए हैं। हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया कटा हुआ और साथ ही में हम डालेंगे तली हुई प्याज। आप चाहें तो ऊपर से तड़का भी लगा सकते हैं तेल का, लेकिन हमने पहले ही तेल यूज़ कर लिया है, इसलिए ज़रूरी नहीं है हम तड़का लगाएं, इसलिए मैंने सिर्फ तली हुई प्याज डाली है। बहुत अच्छा मज़ेदार सा khichda बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। यहाँ पर देखने में थोड़ा पतला लग रहा है khichda, मैंने बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया है क्योंकि khichda ठंडा होने के बाद ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, क्योंकि इसमें दलिया मिली हुई है। दलिया और चावल जब ठंडे होते हैं तो वो सूखे हो जाते हैं, थोड़ा गाढ़े हो जाते हैं। अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे फ्राई की हुई प्याज और हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। साथ ही में मैंने डाला है चाट मसाला। चाट मसाला आप चाहें तो पूरे भगोने में डाल सकते हैं, लेकिन khichda एक बार में तो कोई खाकर ख़त्म नहीं करता है, बच जाता है। तो चाट मसाला डालने से बाद में हमें डर रहेगा ख़राब ना हो जाए हमारा khichda, इसलिए हम प्लेटों में सर्व करते हुए या बाउल में सर्व कर सर्व करते टाइम ऊपर से चाट मसाला डालेंगे और साथ में डालेंगे नींबू। तो मेरी प्लेट तो तैयार हो गई है मज़ेदार सी खट्टी मीठी और चटपटी सी नींबू और चाट मसाले के साथ। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आप भी बनाएं मज़ेदार सा khichda. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।